जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Super Study यूट्यूब चैनल में। तो यहाँ पर SSC CHSL 2023 की जो answer Key है वो जारी कर दी गई है। यहाँ पर आप देख पा रहे होगे uploading of tentative answer key along with candidate response sheet, ठीक है, of combined higher secondary ten plus two level examination tier 1 की। और ये आप लोगों की जो एग्ज़ाम हुई थी 2/8 से लेकर 17/8 के बीच, है ना। और यहाँ पर ये नोटिस आया हुआ है और ये नोट जो Answer Key है, ठीक है, कब से कब तक आप जो है इसको चेक कर पाएंगे, तो 19 अगस्त से लेकर 22 अगस्त तक आप इसके Answer Key को आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर कैसे Answer Key चेक करना है मैं इसका पूरा प्रोसेस आपको बताऊंगा। साथ में स्कोर कार्ड आप कैसे अपना चेक कर सकते हैं कि आप लोगों के जो है आपके शिफ्ट में कितने क्या नंबर आपके इंक्रीज़ हो रहे हैं, है ना, नॉर्मलाइजेशन होकर। तो यहाँ पर पूरी डिटेल्स आप लोगों को मिलने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा। चैनल पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिएगा ताकि जो भी अपडेट आती है वो आप लोगों को मिलती रहे। Answer Key चेक करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर आ जाना है गूगल क्रोम ब्राउज़र में और यहाँ पर एक वेबसाइट आप सर्च कर लेंगे हरियाणा जॉब्स करके, ठीक है, हरियाणा जॉब्स करके वेबसाइट है। और यहाँ पर आप आएंगे तो इस वेबसाइट में आपको डायरेक्टली आपके Answer Key का लिंक यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो देखिए पहले ही नंबर पर यहाँ पर अपडेट आपको मिलेगी, ठीक है, SSC CHSL answer key 2023 करके। इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप आएंगे नीचे, ठीक है, यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप लोगों को लिंक मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि यहाँ से आप नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं, है ना, उस नोटिस में भी आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप Answer Key पर क्लिक करेंगे तो ये डायरेक्टली पेज आपके सामने आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस नोटिस पर क्लिक कर लेता हूँ, ठीक है, इसको डाउनलोड कर लेता हूँ और यहाँ पर जो लिंक दिया है इस लिंक के माध्यम से जो है इस पेज पर यहाँ पर सिंपल सा आ जाना है, ठीक है। अब जैसे ही यहाँ पर आप आएंगे तो देखिए ये पेज आपके सामने ओपन आ जाएगा और यहाँ पर आपको सिलेक्टेड मिलेगा कंबाइंड हायर सेकेंडरी, ठीक है, लेवल एग्जामिनेशन 2023 tier 1, ठीक है। तो इसी के Answer Key अभी यहाँ पर फिलहाल अवेलेबल, तो यही आपको बताएगा। उसके बाद आपको सबमिट कर देना। सबमिट करेंगे तो देखिए यहाँ पर ये पेज आपके सामने आएगा। इसमें क्या करना है, देखिए इसमें आप लोगों को जो है ये क्लिक here जो दिया हुआ है इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक here पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अभी ये जो बता रहा है, ठीक है, ये आप लोगों का आ, कुछ ही देर में आ जाएगा 14/8, ठीक है, इन कुछ तरीके से यहाँ पर बता रहा है। तो यहाँ पर क्या करेंगे आप थोड़ा वेट करेंगे, ठीक है। वेट करने के बाद जो है आपके ये ट्राई करते रहेंगे। ये लिंक थोड़ा सा जो है यहाँ पर अभी ओपन नहीं हुआ है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर Answer Key जारी कर दी गई है, लेकिन यहाँ पर आपको कुछ देर बाद यहाँ पर सारी चीज़ें बता दी जाएगी। अब स्कोर कार्ड की बात आती है तो स्कोर कार्ड आप जो है अभी तो आप लोगों का स्कोर कार्ड जो है आपके फाइनल जो रिजल्ट आता है उसके बाद ही आपका स्कोर कार्ड जारी होता है, ठीक है। लेकिन मैं एक प्रोसेस आपको बता देता हूँ जिसके माध्यम से आप स्कोर कार्ड देख सकते हैं। रैंक आईक्यू से आप देख पाएंगे, ठीक है, रैंक आईक्यू से आप जो है अपना स्कोर कार्ड देख देख सकते हैं, ठीक है। Rank IQ SSC CHSL search कर लीजिएगा, SSC CHSL, ठीक है, CHSL आप सर्च कर लेंगे तो आप यहाँ से जो है रैंक आई क्यू पर अपनी जो रैंक है वो देख सकते हैं और अपना स्कोर कार्ड देख सकते हैं। इसमें क्या करना होगा, जब आप अपने आंसर की देखेंगे तो उसका जो यूआरएल है, जैसे कि यहाँ पर इस पेज का जो यूआरएल है वो ये है, ठीक है। ये जो यूआरएल है इसको आप कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पर आप उसको पेस्ट कर देंगे, कैटेगरी सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पर जो है ये आप लोगों की कैटेगरी है ना, हैंडीकेप है वगैरह सारी चीज़ें यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। और ये पासवर्ड आप बना लेंगे एक दो तीन चार पाँच, जो भी आप पासवर्ड बना रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप सबमिट करेंगे तो आपकी रैंक जो है यहाँ पर बता दी जाएगी, ठीक है। तो ये पूरा प्रोसेस था आंसर की चेक करने का, ठीक है। लिंक आपको कुछ ही देर में जो है एक्टिव हो जाएगा। ये अभी यहाँ पर कुछ इस तरीके से जो है आप लोगों को शो कर रहा है, ठीक है। तो आप लोगों को थोड़ा सा और वेट कर लेना है, ठीक है। चलिए।